यूपी में चटे चरण में 52.03% मतदान हुआ है सुल्तानपूर में 55.06.06% पृतापकड में 59.06.06% पूलपूर की बात करें तो 48.09.07% इलहाबाद में 59.09% अम्बेटकर नगर में 61.6% और साथी डुमरिया गंज पे 59.12% 56. संथकभी नगर में 52 और लाल गंज पे 54.00% मतदान हुआ आजमगर में 56.00 जौनपूर में 55.00 मस्टी शहर में 54.00% तो वही भधोही की बात करें तो 53.00% मतदान हुआ वरणसी में सीम योगी ने काश्वे विश्वनात मंदिर में पूजा अर्चना की राली के बात में सीम योगी मंदिर पहुचे और बाबा विश्वनात की पूजा अर्चना की तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं वरणसी में मुख्यमंत्री योगी आधितनात पहुचे पूजा अर्चना की ताल बहरफ मंदिर के और चला भी शेक कर महादेख का अश्रवाद भी लिया इससे पहले सीम योगी ने वरणसी के असी घाट पर आईजित जनसभा को संबोदित किया सीम योगी ने रैली को संबोदित कर वेपक्ष पर करारावार किया इस दौराण सीम योगी ने कहा कि कौंग्रेस का विरासत टैक्स का जज्यात कर है कि अगर कौंग्रेस की सरकार आएगी तो कहती है कि हम प्रसनल लौ लागू करेंगे प्रस्टनल लौ का मत्बब यह इसका मत्बब है भारत के अंदर बेटी स्कूल नहीं जा पाएगी बहने और माताएं बाजार नहीं जा पाएगी गर के अंदर बुरका पहन करके दुबक्ये रहना पड़ेगा तालीपानी सासन को टेश के अंदर लागू करने का कुछित परियास भारत बाबा साथ भीमराम बेट करके द्वारा बनाए गए सम्मिदान से चलेगा भारत किसी सरिया कानून से नहीं चल सकता है यह भारत यह जंता पार्टी घोचना करती है बाबा विश्वनात के मंदिर को पवित्र करने का काम किसी ने किया था इसी दुष्ट औरंग जेब ने किया था बैन और भायों मतुरा का भग्मान कृष्ण का मंदिर इसी दुष्ट औरंग जेब ने तोड़ा था और कोई सरीब मुसल्मान भी अपने पुत्र का नाम औरंग जेब नहीं रखता औरंग जेब ने अपने समय में ऐसा ही टैक्स हिंदों पे लगाया था उसको कहते हैं जजिया कर हिंदों से कहता था यह तो जजिया कर दो और नहीं तो मुसल्मान बनो बैन और भाईयों यह वरासा टैक्स कॉंग्रेस का यह जजिया कर रहे है औरंग जेब का हमें औरंग जेब को देश के अंदर फिर से जीवित नहीं होने देना है नहीं होने देना है उसको जहां दफन है वहीं दफन होने देना है पियम मोदी ने आज गाज़ेपूर में जनसभा को संबोलिट किया और फेपक्ष पर करार अप्रहार किया पियम मोदी ने साथफे चरण के लिए दुवाधार प्रचार किया अस मौके पर पियम ने कॉंग्रेस वार गठबंदन को आड़े हाथ लिया सपा के सहजादे ने कभी कहा था कि माफिया की इंट्री पर रोक लगाएंगे और फिर वो माफिया के चरणों में ही जाकर के बैठ गए सपा ने माफियाओं को पाला पोसा उन्हें टिकर दिया जो अपनी बात पर काइम नहीं रह सका वो आपकी लड़ाई कभी नहीं लड़ सकता ये इंट्री गडबंदन माली जितनी पाटी है ना उन सब में कुछ अउगुन कॉमन है उनकी पहचान है एक इन्डी गडबंदन वाली सभी पार्टियां गोर सांप्रदाइक है दूसरा वे गोर जातिवादी है तीसरा वे गोर परिवारवादी है इन लोंगों ने हमेशा देश में दलीतों पिछनों को आगे बढ़ने से रोका वरणसी में प्रियंका गांधी और डिमपल यादफ ने रोट शो किया इंडिया गठपंदन से कॉंग्रस उमीदवार अजवे राई के लिए रोट शो कर प्रिशार किया दोनों नेताओं ने कॉंग्रस उमीदवार अजवे राई को जितानी के अपील की रोट शो से पहले काल भैरफ मंदिर पहुँच कर दर्शन पूजन भीग किया खबर प्रियागराश से है रेवती रमन सिंग के खिलाफ एफ यार दर्श की गई है आचार सहीता के उलंगन के आरुप में ये मामला दर्श किया गया करेली थाने में पूलिस ने मामला दर्श करते हुए रेवती रमन समेत 50 समर्थकों के खिलाफ मुकद्बा दर्श कर लिया है